Friends welcome to my English academy और आज का जो टॉपिक है वो है au sound word. Au sound word ये ओ है और इसकी जो शॉर्ट साउंड है वो है ये ओ ओ इसकी साउंड क्या है? ओ। तो जब ए और यू साथ में मिलता है तो ये भी औ साउंड करता है। चलो स्टार्ट करते हैं। ओ ट ओ। जब भी ओ लास्ट में आता है किसी वर्ड के लास्ट में तो इसका नाम बोलते हैं, इसका नाम है ओ। ऑटो ऑटो। ओ डी यो O D O O D O audio. ओ थ र ओ आर को जब लास्ट में हो तो ये अर प्रोनाउंस होता है। ओ आर जब लास्ट में हो तो अर प्रोनाउंस होता है। ओ थ र ऑथर। ओ डी ट ऑडिट। ओ ग जी का ग होता है और यू को यू की साउंड है अ। ऑगस्ट ऑगस्ट। फ्र फ्र ओ फ्रॉड फ्रॉड। ओ रा जब ए लास्ट में आता है, पहले भी बता चुकी हूँ, तो इसका साउंड आ होता है। औ रा औरा। औ थैन ऑथेन टिक ऑथेंटिक। औ क ऑक टी आई ओ एन की एक अपनी सिंगल साउंड है शन। ऑक्शन ऑक्शन। ल औ लॉ न लॉन्च लॉन्च। ऑटो ऑटोग्राफ ऑटोग्राफ। ऑटो ऑटो म ए मैं ऑटोमैटिक ऑटोमैटिक। जिस तरह मैं पढ़ने की कोशिश कर रही हूँ वैसे ही आप भी करेंगे तो आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी हो जाएगी, आपको रीडिंग प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर इसी सब इसी वीडियोस को अगर आप वन टू मोर टाइम देखेंगे तो ये सारे वर्ड्स आपको ईजिली रीड होने लग जाएंगे। तो आप जितने भी वीडियोस हैं उससे वन टू मोर टाइम देखें, आपकी रीडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। एस्ट्रो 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 न एस्ट्रो न ओ नौ एस्ट्रो नॉट Astronaut. O D O D T I O N शन ऑ डी शन ऑडिशन क ओ कॉ ज कॉज। जब टू वॉवल के बीच में एस आता है तो इसकी साउंड ज होती है। इसकी साउंड क्या होती है? ज होती है। क औ ज कॉज। क औ कॉ शन caution. T I O N शन कॉशन। क्ल क्ल औ क्लॉज। देखो फिर से दो वॉवल के बीच में एस आने पर स साउंड ना होकर ज साउंड होती है। कॉ क्लॉ ज क्लॉज क्लॉज। औ डी औ डी बल औ डी बल। हमने इसकी साउंड बी एल को जब स्टार्टिंग बिगिनिंग साउंड पढ़ा है तो ब्ल पढ़ा है, ब्ल। लेकिन जब ये एंड में आती है, इसके साथ ई आता है साथ में, तो ये बल की साउंड आती है, ये बल की साउंड आती है। औ डी बल, औ डी बल। प औ प ज पॉज। फिर से एस ज प्रोनाउंस होगा। पॉज पॉज। फ औ फॉ ल फॉल्ट फॉल्ट फॉल्ट। ह औ ह टी हॉटी हॉटी। इसकी साउंड क्या है? टी हॉटी। औ डी यंस एंस, ये एक साथ है। E N C E एंस ऑडियंस ऑडियंस। न औ नौ टी नॉटी। ये जी एच टी वाई को नॉटी टी ई पढ़ते हैं, नॉटी पढ़ते हैं, ई पढ़ते हैं। बी बी कॉ क औ कॉज because because because. आप अगर इन सब video को बार बार देखेंगे तो आपको बहुत सारे वर्ड्स ऐसे ही समझ आ जाएंगे कि किसके साथ हम ये ए you use करें या किसी के साथ ओ यू औ यूज़ करें। तो आप जब देखते रहेंगे तो वर्ड्स जब रिपीट होते रहते हैं, रीडिंग प्रैक्टिस से इसका कोई स्पेसिफिक रूल नहीं है कि आप इसको रट लें, लेकिन जब आप, हम भी ऐसे ही याद करते हैं, जब हम बार बार इन्हीं वर्ड्स को पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं तो ये दिमाग में बैठ जाता है। तो आप भी प्रैक्टिस करें कि इन वर्ड्स को पढ़ें और बार बार पढ़ने से ये आपके आपकी हैबिट में आ जाएगी, आपको लिखना आ जाएगा। जब ऑटो बोले तो ओ ओ, आप लिखने की प्रैक्टिस करेंगे तो ओ, ए यू का ओ, टी ओ का टो, ऑटो, ऐसा बोल बोल कर आप लिखने की भी प्रैक्टिस करें तो आपको जल्दी ही ये सारे वर्ड्स याद हो जाएंगे। अगर ये video आपको अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share. Thank you for watching this video.